अच्छा, इस लेक्चर में जो हम डिस्कस करने वाले हैं वो है डिस्काउंट रेट्स के बारे में। आप leasing के कैश फ्लोज को डिस्काउंट करोगे या आप बोरोइंग के कैश फ्लोज को डिस्काउंटिंग करोगे, ध्यान में ये रखना दोनों जगह पे जो भी रेट यूज़ हो सेम होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद में अब हम डिस्कस करेंगे कि क्या रेट होना चाहिए वो जो, अ, रेट से आप डिस्काउंटिंग करोगे। ध्यान दो, आपका हमेशा ना आप ये रहोगे, काफ़ी छोटा लेक्चर है ये, आपकी सिचुएशन ऐसी रहेगी कि आपको जो असेट लाना है तो एक ऑप्शन रहेगा कि leasing, और दूसरा ऑप्शन क्या हो सकता है जो मेजर आप चैप्टर में देखने वाले हो वो है आपके पास में दूसरा ऑप्शन है मान लो बोरोइंग। इसकी कॉस्ट को बोलते हैं कॉस्ट ऑफ डेट, डेट यानी लोन, ठीक है। So what is most important, question में आपको कॉस्ट ऑफ capital दिया हुआ है, आपको कॉस्ट ऑफ डेट दिया हुआ है। अब आपको क्वेश्चन में कैश फ्लोज को डिस्काउंटिंग करना है, leasing के भी बोरोइंग के भी। अच्छा, ये कॉस्ट ऑफ capital कहाँ से आता है पता है? इसको बोलते हैं डब्ल्यू ए सी सी, यानी ये अगर दस परसेंट है तो इसमें कौन-कौन सा पैसा यूज़ हो रहा है, इक्विटी वालों का पैसा यूज़ हो रहा, मान लो प्रेफरेंस है company में तो प्रेफरेंस, और डेट है company में तो debt. This is overall cost of capital. आप अपने क्वेश्चन में कौन सा पैसा यूज़ कर रहे हो, जब आप बोरोइंग लेके आ रहे हो, लोन लेके आ रहे हो, तो आप लोन का पैसा यूज़ कर रहे हो, that is केडी। और leasing is an alternative to borrowing. So basically speaking जो पैसा यूज़ हो रहा है अपॉर्चुनिटी कॉस्ट है, अगर आप leasing के लिए नहीं जाओगे तो आपको केडी ही लगेगा कंफर्म, क्योंकि आपके पास दूसरा पैसा ऑप्शन नहीं है अवेलेबल। आप एक्चुअल में देखा जाए तो इक्विटी का पैसा कहाँ यूज़ कर रहे हो, कहीं पे भी यूज़ नहीं कर रहे हो। बोरोइंग का पैसा यहाँ यूज़ हो रहा, leasing का पैसा यहाँ यूज़ हो रहा। सो, एक रूल जो हम बना सकते हैं वो कुछ ऐसा है कि <clears throat> if leasing is an alternative to borrowing, तो जो discount rate यूज होना चाहिए that should be कॉस्ट ऑफ डेट, और क्योंकि ये बिफोर टैक्स होता है इसलिए K D one minus tax. लेकिन if leasing is an alternative to equity, इसका मतलब आपके पास दो ऑप्शन है सिर्फ, या तो leasing के थ्रू पैसा लेके आ जाओ, वो असेट लेके आ जाओ, या तो इक्विटी रेस करो मार्केट में और उसके थ्रू वो असेट लेके आओ। तो इक्विटी का पैसा लग रहा है, that is cost of equity. So ऐसे केस में कॉस्ट ऑफ इक्विटी को यूज़ करोगे आप डिस्काउंटिंग करने के लिए। लेकिन if leasing is an alternative to both, मतलब दोनों पैसा यूज़ हो रहा है यहाँ पे, इक्विटी का भी एंड डेट का भी, that means this is overall cost of capital. तो जबकि के ओ यूज़ करो दोनों के कैश फ्लोज को डिस्काउंटिंग करने के लिए। अभी आपको शायद ना समझ में आए इतना, जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे तब आपको समझ में आएगा कि कौन सा लेना चाहिए। मोस्टली केस ये वाला रहेगा कि leasing बोरोविंग दो ही ऑप्शन रहेंगे। So the most appropriate is K D one minus T. अब ध्यान से सुनो, ठीक है। सो मैंने पहला आपको बता दिया K D one minus T factor use करो। दूसरा, आप के ओ भी ले सकते हो डिस्काउंटिंग करने के लिए, लेकिन अगर आप डिस्काउंटिंग रेट के ओ ले रहे हो तो leasing के कैश फ्लोज और बोरोविंग के कैश फ्लोज दोनों को के ओ से करना डिस्काउंटिंग। इससे क्या होगा ना, यहाँ पे वैल्यू मान लो आ रही है तीन लाख बीस हज़ार, मान लो कोई केस में, तो यहाँ आ सकती है मान लो तीन लाख पच्चीस हज़ार। वैल्यूज़ बदलेगी लेकिन डिसीजन नहीं बदलेगा। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, आपने कॉस्ट ऑफ डेट यूज़ किया तो leasing का कॉस्ट आया मान लो पाँच लाख और बोरोविंग का कॉस्ट आया मान लो पाँच लाख पचास हज़ार। तो अब आपका डिसीजन लेते हो कि भाई leasing से कैश, अ, असेट लेके आ जाओ क्योंकि कॉस्ट कम है। तो अग-, आप अगर इसके जगह के ओ भी यूज़ करोगे ना तो ये कुछ आएगा मान लो चार लाख अस्सी हज़ार और ये आएगा आपका चार, अ, सॉरी, पाँच लाख तीस हज़ार। तो अब भी वैल्यूज़ बदल गई है लेकिन डिसीजन आपका नहीं बदलेगा। अब भी आप ये डिसाइड करोगे कि भाई leasing के लिए जाओ क्योंकि पाँच लाख तीस हज़ार से कम ही है चार लाख अस्सी हज़ार, क्योंकि जो भी रेट लगाया वो दोनों जगह सेम जगह लगाया, तो ये भी वैल्यू गिरेगी तो वो भी वैल्यू उतने से ही गिरेगी। मान लो गिरना तो दोनों नहीं है, तो अल्टीमेटली डिसीजन कभी नहीं बदलेगा। So you can use any rate in discounting, ठीक है। सो सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी किसको देना मैं आपको बताता हूँ। <clears throat> अगर क्वेश्चन में वर्ड यूज कर लिया कि discount rate is twelve percent, अगर डिस्काउंट वर्ड यूज किया हुआ है तो 12% ही से ही डिस्काउंटिंग करना है दोनों ऑप्शन को, कहानी ख़त्म, दिमाग लगाना बंद कर देना, because question wants you to discount at 12%। You can not से 12% ही क्यों, अरे क्वेश्चन में लिखा है, क्या कर लेंगे, केस थोड़ी करेंगे क्वेश्चन वालों पे कि क्यों 12% लिया, ठीक है। अब दूसरा, अगर उन्होंने ऐसा वर्ड यूज़ कर लिया after tax cost of debt discounting के टाइम पे, बस ख़त्म, इसके टाइम पे के डी वन माइनस टी, कोई और ऑप्शन नहीं है ना। तीसरा, if present value factor are given at the end of question, ठीक है, so use that rate as discount rate. कुछ भी हो फिर वो रेट 10% हो, 12% हो, 15% हो, मतलब वो रेट या के डी वन माइनस टी हो या कॉस्ट ऑफ capital हो, कि कॉस्ट ऑफ capital के प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिए तो सिर्फ कॉस्ट ऑफ capital ही यूज़ करना। उनका पर्पज़ ही वही है कि भाई प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर आप ये यूज़ करो ताकि सबके आंसर सेम आए, इसलिए उन्होंने वो दिया। आप फिर के डी वन माइनस टी मत यूज़ करना अगर वो फैक्टर ये दिए हुए है तो, ठीक है। अब चौथा आइटम आता है, if nothing is clear और स्पेसिफाइड। देखो मैंने ये तीन तो बता दिया आपको, इस तीनों केस में स्पेसिफाइड है, लेकिन अब अगर कुछ स्पेसिफाइड नहीं है और क्लियर नहीं है, then first preference आप देना के डी वन माइनस टी को, और सेकंड प्रेफरेंस आप देना कॉस्ट ऑफ capital को। ये कोई रूल नहीं है, मैं बता रहा हूँ आपने क्या करना है। हो सकता है कुछ कुछ क्वेश्चन में आपको के ओ पहले दिखे, लेकिन मोस्ट अप्रोप्रिएट फोर्थ वाले केस में इज के डी वन माइनस टी, ठीक है, वही यूज़ करना। आ रही बात समझ में? सो, अभी से ये चार चीज़ें नोट डाउन करके रख लो। डिस्काउंटिंग रेट, अगर डिस्काउंट वर्ड यूज़ किया तो वो, तो ये कंडीशन सेटिस्फाई हुई तो ये, after tax cost of debt तो ये, और अगर प्रेजेंट वैल्यू फैक्टर दिए तो ये। ये तीनों केस में स्पेसिफाइड है क्वेश्चन में ही कि आपने कौन सा रेट यूज़ करना है। लेकिन अगर क्वेश्चन में कहीं ये स्पेसिफाइड नहीं है और आपको क्वेश्चन में दोनों चीज़ें दी हुई है, के डी और के, के ओ, तो आप कौन सा लोगे, के डी लोगे के ओ लो, तो तब पहले प्रेफरेंस देना के डी वन माइनस टी को। इसका मतलब सिर्फ के डी वन माइनस टी ही यूज़ करना, कहानी थोड़ी ईजी बन जाएगी, ठीक है। आप चाहो तो के ओ भी यूज़ कर सकते हो यहाँ पे, ऐसा नहीं है फिगर्स बदलेगी, आंसर डिसीजन नहीं बदलेगा। आ रही बात आपके समझ में? क्योंकि कौन सा रेट यूज़ कर रहे हो उससे फ़र्क नहीं पड़ता बॉस।
कहीं पे भी ये सब ऐसी रूल, ऐसा थंब रूल नहीं है, कोई भी रेट यूज़ करो, डिसीजन लेना आपको। क्वेश्चन में ये बताना Leasing से लाना कि बोरोइंग से लाना, क्वेश्चन में ये नहीं बताना कि Leasing से कॉस्ट कितनी आती है या बोरोइंग से कॉस्ट कितनी आती है। So just do one thing, note it down, one thing note it down. अगर आपको कोई डाउट हो इस क्वेश्चन में, uh, इस लेक्चर में, तो you can feel free to ask me. आगे एक दो लेक्चर और देखते हैं, उसके बाद में most probably will start, uh, with, uh, the questions and answer thing. Bye bye.